हे गाइस, मैं हूं Sachin Nigam और loki का सीजन 2 का जो फिनाले है ना, that was fantastic. मतलब फट गई थी सारे के सारे फैंस जब उनको पता चला था कि loki के सीजन 2 का फिनाले शायद मार्वल गड़बड़ कर सकता है, क्योंकि सारे के सारे शो में ना वो ऐसी तैसी करा लेते हैं अपनी। बट loki के सीजन 2 के फिनाले में भाई साहब मैं बता नहीं सकता, it was just fantastic. Everything that you could have asked for it was in the finale. And आज के इस वीडियो में हम उसी बारे में बात करने वाले हैं। एंड में बहुत सारी चीजें हैं जिसके बारे में तुम्हें पता होना चाहिए, तो फटाफट से बात करते हैं। एक ऐसे में Sachin Nigam, let's begin this video. तो एपिसोड की शुरुआत में दिखाया जाता है कि loki जो है वो टाइम स्लिप करके वापस उसी टाइम में पहुंच गया है जहां पर लूम फटा था। और बेसिकली ना शुरुआत के कुछ मिनट्स के अंदर ना वही मोन्टाज है जहां पर जो loki है वो टाइम स्लिप करेगा, बैक इन टाइम जाएगा, ओबी को, विक्टर टाइमली को और सबको बताएगा क्या करना है। वो बार बार ट्राई करते हैं, लगातार ट्राई करते करते रहते हैं, करते रहते करते रहते हैं, लेकिन कोई भी सोल्यूशन नहीं निकलता। एंड में जो loki है ना उसको पता चलता है कि भाई मुझे फटाफट से बहुत टाइम पीछे जाना पड़ेगा और उस मोमेंट में जाना पड़ेगा जहां पर विक्टर टाइमली जस्ट इंट्रोड्यूस हुआ था। वो, वो भी ट्राई करके देखता है लेकिन फिर भी कुछ नहीं होता। और एंड में जब उसको पता चल जाता है कि क्या करना है, यानी जब विक्टर टाइमली आया ही होता है तभी वो करने लगता है, तब फाइनली वो चीज हो जाती है। लेकिन अब इसके अंदर ना गौर करने वाली बात यह है कि सारी चीजें ट्राई करने के बाद भी जब वो चीज नहीं हुई है, मतलब वो टाइम लूम को जो रिंग सन की वो बड़ी नहीं कर पाया है, तब उसको loki को पता चलता है कि ये एक्चुअली में हो ही नहीं सकता। और वो शुरू में थोड़ा जश्न तो मनाते हैं जब सारी की सारी चीजें ठीक हो जाती हैं, क्योंकि विक्टर टाइमली अंदर जाता है और सबको ठीक कर लेता है, तब लोग जश्न तो मनाते हैं कि हाँ भाई अब सब कुछ सही हो रहा है, और देखने में भी लगता है कि बड़ा हो रहा है सब कुछ, लेकिन फिर भी वो काम नहीं करता। अब loki को पता चलता है कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है और उसको उस मोमेंट में जाना पड़ेगा जहां पर कुछ ऐसा हुआ था जिसको वो रोक नहीं सकता। यानी अब उसको उस मोमेंट में जाना पड़ेगा इंफॉर्मेशन लेने के लिए जहां पर एक्चुअली में सिल्वी ने ही हू रिमेन्स को मारा था। तो अब देखते हैं जो loki है वो जाता है उसी मोमेंट में जब सीजन 1 का एंड हुआ था, उसी के अंदर जाता है और फाइनली जो ही हू रिमेन्स है ना वो पहचान जाता है कि या ये गड़बड़ हुई है, और वो सारी बातें बताता है। हाँ भाई विक्टर टाइमली को लेकर आया था, लूम फट गया। वो उसको बताता है कि जो लूम है वो एक्चुअली में क्या करता है। अब देखो लूम जो है ना, हमें अभी तक ये लगता था कि लूम जो है वो सारी की सारी जो टाइमलाइंस है उनको एक साथ लीव करके सेक्रेड टाइमलाइन बनाता है, बट एक्चुअली में लूम का काम ये नहीं है। लूम का काम है जो सेक्रेड टाइमलाइन जब बन रही है उसके अलावा जितनी ब्रांचेस हैं उनको हटा देना, ठीक है। और वो एक फेल सेफ ही था, मतलब कहने का मतलब ये है कि जब एक बार मल्टीवर्स शुरू हो गई वॉर तो वो उसको रोक नहीं सकता। और loki और सारी की सारी जो टीम थी वो ये सोच रही थी कि लूम फिक्स करने के बाद जो सारी की सारी टाइमलाइंस हैं उनको हम वीव कर देंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। ऐसा नहीं है। और ही हू रिमेन्स बताता है कि भाई वो सिर्फ एक फेल सेफ है, उसको रोकने से कुछ नहीं होगा और everything is gonna be as it is. और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि डेफिनेटली हमें पता चलता है कि जो ही हू रिमेन्स है उसको ऑलरेडी सब कुछ पता था और ये उसके प्लान का पार्ट था, आप ये समझ लो। और जब बारिश सारी बातें हो जाती हैं तब जो ही हू रिमेन्स है वो उसको बोलता है कि अब भी तेरे पास दो चॉइस है। पहली चॉइस तो ये है कि सब कुछ जैसा है वैसे चलने दे, दूसरा है अगर तुझे सब कुछ ठीक करना है तो सिल्वी को मारना पड़ेगा। इस मूवमेंट में जो loki है वो जाता है उस मूवमेंट में जहां पर सारे के सारे जो नए बंदे रिक्रूट होते हैं उनकी टाइमलाइन वैनिश होती है, और सिल्वी को बताता है कि हाँ भाई मुझे तुझे मारना पड़ेगा अगर मुझे सब कुछ ठीक करना है तो। और सिल्वी इस बात को समझ जाती है कि हाँ वो ऐसा करने वाला है। बट loki के मन में एक और बात आती है जब सिल्वी उसको समझाती है कि कुछ चीज़ें करने के लिए ना हमें सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं एंड let go करना पड़ता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ऑमलेट बनाने के लिए अंडा तोड़ना पड़ता है ना, अब अंडा तोड़ना किसी की जान लेने के बराबर आप कह सकते हो होगा, लेकिन ऑमलेट भी तो खाना है ना। तो उसके हिसाब से जो loki है वो समझता है कि आप मुझे क्या करना है, और वो लूम रूम के अंदर खुद ही चला जाता है। लूम रूम के अंदर जाने के बाद आप एक मस्त सा ट्रांसफॉर्मेशन देखते हैं जहां पर loki की एक नई यूनिफॉर्म देखने को मिलती है। और बेसिकली जो loki है वो यहाँ पर गॉड ऑफ स्टोरीज बन चुका है। वो सारी की सारी जितनी टाइमलाइन की स्टैंड हैं उनको हाथ से पकड़ता है, उनको उस थ्रोन तक लेके जाता है जहां पर उसको जाने की जरूरत होती है एंड ऑफ टाइम के अंदर, और वहां पर वो उनको लेकर बैठ जाता है। और फाइनली फाइनली जो सारी की सारी जो चीजें हैं वो ठीक हो जाती हैं। मल्टीवर्स अभी भी है, मल्टीवर्स पूरा खुल चुका है, बट अब जो है टाइमलाइन एटलीस्ट किसी के कंट्रोल में है और वो है हमारा loki. तो ये तो एपिसोड की हम बात कर ली, अब बात करते हैं मेन मेन पॉइंट्स क्या इसके अंदर जो नहीं आने वाले टाइम में काम आने वाले हैं। ओके, पहली चीज तो पहली चीज तो ये है कि जब ये टाइमलाइन को एक साथ करता है तो आप देख सकते हैं कि ट्री फॉर्म होता है और ये इड्रिसिल की तरह लग रहा है जो कि है ट्री ऑफ लाइफ, जो कि नॉर्स मैथोलॉजी में आपने देखा है। तो बहुत ही बढ़िया रिप्रेजेंटेशन लगा मुझे, क्योंकि एक तरह से ट्री ऑफ लाइफ जो लाइफ देता है, और जब loki ने सारी की सारी टाइमलाइंस को एक साथ कर लिया तो एक नई टीवी की नई लाइफ शुरू हुई है। अब इस टीवी के अंदर सारे के सारे जो बंदे हैं, यानी जो मोबियस है, बी फिफ्टीन है, इन सबको जो है ना वो पुरानी मेमोरीज जो है उनकी भुलाई नहीं गई है। और अब उनको काम दिया गया है कि जितने भी ही हू रिमेन्स के नए वेरिएंट आए उनको तुम्हें वहां से हटाना है और बेसिकली मल्टीवर्स को बचा के रखना है। मल्टीवर्स तो है और मल्टीवर्स अब खत्म नहीं हो सकता, लेकिन फिर भी उसको बचाने की पूरी कोशिश करनी है। तो यहाँ पर एंड में हम देख सकते हैं कि हमें पता चलता है कि जो मोबियस है वो एक फाइल देता है बी फिफ्टीन को और बोलता है कि ही हू रिमेन्स के वेरिएंट की फाइल है ये। और उस फाइल को अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये है Ant-Man and the Wasp Quantumania वाला कैंग। जी हाँ, तो ये जो कैंग है ये हमारा ही हू रिमेन्स नहीं था, ये थ्योरी खत्म हो चुकी है। और जो कैंग द कॉन्करर है उसके मल्टीपल वेरिएंट जो है अब आना शुरू होंगे। जी हाँ, अब वो आना शुरू होंगे और मोबियस और जितनी टीम है, टीवीए का काम है उनको रोकने की कोशिश करना, और उनको रोकने के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। टीवीए बिल्कुल ठीक है, टीवीए में कोई गड़बड़ नहीं है, सब कुछ loki ने मैनेज कर रखा है और loki जो है वो एंड ऑफ टाइम पे बैठा हुआ है। अब एक सवाल है जो कि मेरे मन में आता है जिसका I am not entirely sure, but मुझे लगता है I know, loki वहां से हिल नहीं सकता, loki वहां से उठ नहीं सकता क्योंकि उसने सारी टाइमलाइन को अपने हाथ में पकड़ रखा है।
अब मेरे को लगता है कि loki आने वाले टाइम में बहुत बड़ा प्लेयर होने वाला है, जैसे डेडपुल 3 हो गई या फिर कह सकते हैं सीक्रेट वॉर्स हो गई या kang dynasty हो गई। बट loki ना एक ऐसी पोजीशन के अंदर मार्वल ने छोड़ा है जहां पर वो उसका इस्तेमाल करेंगे या नहीं करेंगे ये अनक्लियर है। वो चाहे तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं कैरेक्टर का, वो सिंपली कोई भी बहाना बना के या कोई भी ऐसी चीज़ दिखा के कि loki आराम से उठ के आ सकता है, कर सकते हैं। बट शो के एंड में ना जो सिल्वी है वो मूवी से बोलते हैं कि it's bad कि loki यहाँ पे नहीं है, तो loki यहाँ पे क्यों नहीं है, उसको होना चाहिए ना, वो कोई मजबूरी होगी इसकी कि इसलिए वो नहीं आ सकता, यानी वो टाइमलाइन को छोड़ नहीं सकता। I guess, I am guessing because we don't know. और एंड में हम देखते हैं मोबियस जो है वो अपनी लाइफ में जाता है, वापस देखता है अपनी टाइमलाइन को, जैसे उसके बच्चे हैं वो खुश रहता है। और यहाँ पर जो सिल्वी है वो कहीं चली गई है। बात करें अगर रेंसलेयर की, तो रेंसलेयर को जो loki का हैश था सीजन वन वाला जिसमें मल्टीपल loki रहते थे, वो हैश मिल गया है, वो एंड ऑफ टाइम के अंदर पड़ी हुई है, वॉइड के अंदर पड़ी हुई है। ही रिमेन्स क्या हुआ किसी को नहीं पता कुछ, क्योंकि अगेन वही चीज़ है जो हमें दिखाई नहीं गई है, क्योंकि ही हू रिमेन्स को ऑलरेडी सब कुछ पता था। सिल्वी ने उसको मारा या ना मारा हो, इससे ही हू रिमेन्स की टाइमलाइन पर कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि उसका सारा का सारा प्लान था और उसका सारा जो प्लान है वो फ्रूइशन हो चुका है, वो सही हो चुका है, तो प्रॉब्लम क्या है फिर, ठीक है ना। तो ये चीज़ अच्छी लगी मेरे को। दूसरी चीज़, अब एक चीज़ देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा, वो ये है कि kang dynasty के अंदर, क्योंकि आपको पता है पता चलने वाला है, और जैसे उनको पता चलेगा वो कुछ ना कुछ ट्राई करेंगे, उनको रोकने की कोशिश करेंगे। और ऐसा हो सकता है कि उनको रोकने के लिए, क्योंकि loki तो होगा नहीं उनके पास I guess, तो वो रोकने के लिए जो मल्टीवर्सल एवेंजर्स हैं उनको रोक, उनको रिक्रूट करेंगे, जैसे वोल्वरिन हो गया, डेडपूल हो गया, आयरन मैन हो गया, कैप्टन अमेरिका हो गया, और शायद एक मल्टीवर्सल टीम वो बनाए। और मुझे अभी भी लगता है कि ये काम ना मोबियस या कोई एजेंट नहीं करेगा, ये काम loki करेगा। loki को सारे के सारे जो अवेंजर्स है वो जानते हैं, एटलीस्ट 2012 तक के जो अवेंजर्स है वो जानते हैं। लेकिन जब उनको पता चलेगा कि loki, ये जो loki है ये वो loki नहीं है जिनको हमने फेस किया था, और डेफिनेटली ये वाला जो loki है ये फ्यूचर के अंदर अवेंजर्स के काम आने वाला है, उनके साथ मिलकर काम करेगा। और हाँ, थॉर और loki की रियूनियन तो होगी होगी, हंड्रेड परसेंट होगी, do not worry about it. और अगर बात करें एपिसोड की ना, ओवरऑल जनरल में बात करूँ तो भाई सिनेमाटोग्राफी तो बस बहुत ही जबरदस्त। जो loki की टाइमलाइन वाले सीन है, जब उसका ट्रांसफॉर्मेशन होता है, वो वाले जो सीन ना, दे आर जस्ट अमेजिंग. मतलब उनके बारे में मैं क्या ही बोलूँ, दे आई लव्ड इट. सारे के सारे कैरेक्टर्स की कहानी को अच्छे से टाई किया गया है, शो को एक एंड दिया गया है। कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको फ्यूचर के लिए टीज कोई नहीं दिखाया, टीज दिखाया, लेकिन इस तरह के वे में दिखाया कि शो को एक क्लिफ हैंगर मोड पे लाके रोक देना, जैसा सीजन वन में हुआ था। तो भाई ओवरऑल मैं कहूंगा कि Loki was fantastic, season two was mind blowing. Season बस सीजन वन की जो क्वालिटी थी, मैं कहूंगा अगर वो बीस थी तो ये उन्नीस थी या इक्कीस भी हो सकती है, you can differ with me. तो भाई बहुत ही बढ़िया, बहुत मजा आया इस एपिसोड के अंदर। कैंग द कॉन्करर का टीज देखने को मिला एंड में, और loki जो गॉड ऑफ मिस्चिफ था अब वो गॉड ऑफ स्टोरीज बन चुका है, वो सारी सारी चीजें मैनेज कर रहा है, टाइम लाइंस को मैनेज कर रहा है, which is just Cherry on the cake. Thank you so much for watching this video. मैं हूं Sachin Nigam, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all. और इस वीडियो के बाद आएगा द मार्वल्स मूवी का पोस्ट क्रेडिट सीन, ठीक है, की वीडियो, मतलब उसकी वीडियो जा रहा हूं देखने। बाय।